आज हम आपको रिव्यू टैब के tracking एंड changes ब्लॉक के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आप अपने सिस्टम को किसी अन्य यूज़र के साथ शेयर करते हैं और अगर आपके word document में दूसरे यूज़र ने कोई एडिटिंग या चेंज कर दिया हो तो उसे आप कैसे ट्रैक कर सकते हैं, accept या reject कर सकते हैं। तो चलिए इन सभी ऑप्शन को प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। MS word में ट्रेसिंग ऑप्शन का यूज़ करने के लिए आपको जाना है रिव्यू टैब पर। ट्रेसिंग के नाम से आपको यहाँ पर एक ब्लॉक दिखाई देगा और इसके जस्ट बगल में ही आप देख सकते हैं changes के नाम से भी आपको यहाँ पर एक ब्लॉक दिखाई दे रहा है। तो इस वीडियो में हम इन दोनों ही ब्लॉक्स के बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। नीचे की तरफ आप देखेंगे एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर एक ऑफर लेटर का फॉर्मेट लिया हुआ है और मान लीजिए कि इस document को हम शेयर करते हैं किसी अदर पर्सन के साथ, तो वो हमारी फाइल के साथ अगर कोई भी एक्स्ट्रा एडिटिंग करता है तो उसको हम किस तरीके से ट्रेस कर पाएंगे, इसके बारे में हम जानने वाले हैं। या इसके अलावा मान लीजिए कि आपका जो पीसी है वो आपके अलावा कोई और भी इसे यूज़ करता है और आपकी फाइल के साथ अगर वो किसी भी तरह की कोई भी एडिटिंग करता है तो उसको भी आप किस तरीके से इस ऑप्शन के माध्यम से ट्रेस कर पाएंगे। अब जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर सबसे पहले ऑप्शन की बात करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे जो सबसे पहला ऑप्शन है वो है track changes का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ट्रैक चेंज का। ट्रैक चेंज वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो हमारी इस फाइल के अंदर हम अगर कोई भी एक्स्ट्रा एडिटिंग करते हैं तो उसके बारे में हमें यहाँ पर पता चल जाएगा। तो आपको इस बात का ध्यान रहे कि जब भी आप फाइल को सेव करें, सेव करने से पहले आपको यहाँ पर ट्रैक चेंज का इस्तेमाल कर लेना है। अब इसके बाद जैसे मान लीजिए, अब जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर अमन के नाम को हटा करके यहाँ पर कोई और नाम ऐड कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं कमल। जैसे हम यहाँ पर कमल टाइप करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे राइट साइड में आपको यहाँ पर डिलीटेड का एक ऑप्शन दिखाई देगा। डिलीटेड का आपको एक बलून दिखाई देगा जिसमें लिखा होगा कि अमन कुमार की जगह पर हमने यहाँ पर कमल कुमार ऐड किया है। और साथ के साथ आपको यहाँ पर टाइम भी बताएगा कि आपने इस changes को कब किया। इसी तरीके से अगर कोई पर्सन आपकी फाइल के साथ कोई भी एडिटिंग करता है तो वो चीज़ आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो फिलहाल मान लीजिए हम यहाँ पर ऑल मार्कअप को हटा करके यहाँ पर नो मार्कअप को सिलेक्ट करते हैं। नो मार्कअप को जैसे हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे हमारी फाइल में जो भी changes हुई है वो यहाँ पर हमें दिखाई नहीं दे रही है। अब इसी तरीके से मान लीजिए कि हम यहाँ पर डेट को भी चेंज कर लेते हैं। हम यहाँ पर डेट ले लेते हैं बारह एक। जैसे हमने डेट चेंज किया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमें किसी तरीके का कोई मार्कअप दिखाई नहीं दे रहा।
आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर track change को एक्टिवेट किया हुआ है। अगर कोई दूसरा पर्सन आपके इस track change वाले बटन पर क्लिक कर देता है तो क्लिक करते ही हमने जो भी यहाँ पर ट्रेसिंग लगाई थी वो यहाँ पे स्टॉप हो जाएगी। तो यानी कि अगर आप इसमें कोई एक्स्ट्रा और एडिटिंग करते हैं तो उसके बारे में आपको यहाँ पर बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर पिन कोड को चेंज कर देते हैं, हमने यहाँ पर पिन कोड में कुछ ऐड कर दिया और ऐड करने के बाद मान लीजिए अगर हम यहाँ पर मार्कअप वाले ऑप्शन पर जा करके ऑल मार्कअप को सिलेक्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर डेट में मॉडिफिकेशन किया था, वो यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है। इसके अलावा हमने नाम में मॉडिफिकेशन किया था के बारे में भी हमें यहाँ पे पता चल रहा है। लेकिन हमने जो पिन कोड में यहाँ पर चेंजेस की थी वो यहाँ पर हमें पता नहीं चल रही है क्योंकि किसी ने आपके track change को यहाँ पर ऑफ कर दिया। तो यहाँ पर आसानी से track change को ऑफ किया जा सकता है। तो उसके लिए आप नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा लॉक ट्रेसिंग का। लॉक ट्रेसिंग वाले ऑप्शन पर जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इसे पासवर्ड से सिक्योर कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कोई भी पासवर्ड दे देते हैं और पासवर्ड देने के बाद हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देते हैं। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद अब अगर कोई भी एक्स्ट्रा एडिटिंग इसके अंदर की जाएगी तो उसके बारे में आपको यहाँ पर आसानी से पता चल जाएगा। जैसे मान लीजिए हम इस ऑफर के बाद यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा word टाइप कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया PhD। जैसे हम यहाँ पर PhD टाइप करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा जो मार्कअप था वो यहाँ पर रेड कलर से हमें मार्क करके रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरीके से अगर हम किसी लाइन को सिलेक्ट करके यहाँ से इसे डिलीट कर देते हैं तो जैसे हम यहाँ पर इसे डिलीट करेंगे तो आप देखेंगे वो डिलीटेड आइटम हमें यहाँ पर राइट साइड में बलून्स में रिप्रेजेंट कर रहा है। और अगर आप कोई फॉर्मेटिंग इसमें कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर नाम को सिलेक्ट करके इसे बोल्ड कर दिया, तो जैसे हम इसे बोल्ड करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर बोल्ड फॉर्मेटिंग आपको दिखाई दे रही है। इसी तरीके से अगर आप किसी word को अंडरलाइन करते हैं तो अंडरलाइन की भी फॉर्मेटिंग आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से आप अपने document को सिक्योर कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप track change वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पासवर्ड देना होगा, उसके बाद ही आप इस ट्रेसिंग को यहाँ पर टर्न ऑफ कर सकते हैं। तो मान लीजिए इस फाइल के साथ हमने काफ़ी सारी एडिटिंग कर दी है। अब यहाँ पर देखते हैं हम मार्कअप्स वाले सभी ऑप्शन को एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर पहला जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है ऑल मार्कअप का। तो ऑल मार्कअप में आप देख सकते हैं जितने भी हमने एडिटिंग की है वो सभी मार्कअप हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अगर आप यहाँ पर सिंपल मार्कअप को सिलेक्ट करेंगे उस लाइन के लेफ्ट साइड में आपको रेड कलर से यहाँ पर मार्क करके दिखा रहा है कि इन इन लाइंस के अंदर आपकी एडिटिंग की गई है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर नो मार्कअप को सिलेक्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपकी फाइल के साथ कोई भी एडिटिंग की गई है। इसके बाद नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ओरिजिनल का। ओरिजिनल वाले ऑप्शन पर जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको वो फाइल दिखाई देगी जो आप यहाँ पर छोड़ के गए थे, यानी जो फाइल आपने लास्ट टाइम यहाँ पर सेव करने से पहले track change option का यहाँ पर यूज करके इसे सेव किया था। और उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शंस की। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है शो मार्कअप का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जिस पर आपको देखेंगे यहाँ पर ओके का निशान आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है कमेंट्स का।
तो कमेंट का यूज़ अभी फिलहाल हमने अपने document में नहीं किया है। मैं एक बार कमेंट का यहाँ पर यूज़ करके आपको दिखा देता हूँ। मान लीजिए हम यहाँ से किसी word को सिलेक्ट करते हैं, मान लीजिए हमने इस वाली लाइन को यहाँ पर सेलेक्ट किया और यहाँ से न्यू कमेंट्स पर क्लिक कर दिया। न्यू कमेंट्स पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपना कोई भी कमेंट टाइप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं माई एड्रेस। इसके बाद हम जाते हैं अपने उसी शो मार्कअप वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर अगर हम कमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ से हमारा जो कमेंट का ऑप्शन था वो यहाँ से हट जाएगा। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंसर्टेशन एंड डिलीशन का आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि यानी हमने अपने document में जो भी डाटा यहाँ पर इंसर्ट किया है या जो भी हमने यहाँ पर डिलीट किया है, तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो भी डाटा इंसर्ट किया था या जो भी डाटा हमने डिलीट किया था वो यहाँ से हट चुका है। इसी तरीके से अगर आप फॉर्मेटिंग के टिक मार्क को यहाँ से हटा देंगे तो जो भी फॉर्मेटिंग हमने यहाँ पर की थी वो आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देगी। अगर आप अपने document में पार्टिकुलर किसी एक चीज़ को देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर शो मार्कअप वाले ऑप्शन पे जाकर के जिस भी ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, जैसे मान लीजिए कमेंट को हम सेलेक्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं आपको केवल कमेंट का ऑप्शन ही दिखाई देगा, इसके अलावा बाकी के कोई भी मार्कअप आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ये सभी ऑप्शंस टिक रहते हैं, हमें इसको यहाँ पर टिक ही रखना है। इसके बाद नीचे की तरफ आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा बलून्स का, और बलून्स में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा शो रिवीजन इन बलून्स का। शो रिवीजन इन बलून्स पर टिक होने की वजह से आप देख सकते हैं आपके राइट साइड में ये सभी चेंजेस आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। अगर हम यहाँ पर इस पर क्लिक करके नेक्स्ट ऑप्शन को यहाँ पर हम सिलेक्ट करते हैं शो और रिवीजन लाइन को, तो इससे क्या होगा, इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा वो जो मार्कअप था यानी जो हमारा बलून्स था वो यहाँ से हट जाएगा और आपको इसी document में यहाँ पर आपको जो भी आपने चेंजेस की है वो आपको दिखाई देगी। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर तीसरे ऑप्शन की बात करें show only comments and formatting in balloons का, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको केवल कमेंट्स और फॉर्मेटिंग ही आपको यहाँ पर दिखाई देगी। इसके अलावा अगर आपने कोई भी डिलीशंस या कोई भी एडिटिंग इसमें की है वो आपको यहाँ पर राइट साइड में बलून्स में दिखाई नहीं देगी, वो चीज़ आपको यहीं पर ही दिखाई देगी। आप देख सकते हैं हमने जो भी डिलीट किया था या जो भी हमने एक्स्ट्रा ऐड किया था वो हमें इसी document में रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इन सभी ऑप्शंस का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा reviewing panes का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो जो भी हमने अपनी फाइल के साथ यहाँ पर एक्स्ट्रा एडिटिंग की है वो आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में एक डायलॉग बॉक्स में आपको दिखाई देगा और जितनी भी एडिटिंग हमने यहाँ पर की है उसके नंबर्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। फिलहाल हमने जो एडिटिंग की है वो यहाँ पर 9 चेंजेस की है जो कि आपको यहाँ पर मार्क करके रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरीके से नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा reviewing panes हॉरिजॉन्टल का, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो वही चेंजेस आपको यहाँ पर हॉरिजॉन्टल में दिखाई देगी, जिसमें आप देख सकते हैं आपकी डेट और टाइमिंग भी यहाँ पर मेंशन है। ये आपकी जो चेंजेस है वो किस डेट पर और किस टाइम पर की गई है वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ट्रेसिंग ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अब मान लीजिए इस फाइल के साथ एक्स्ट्रा एडिटिंग कर दी गई है और अब मैं चाहता हूँ कि इसे accept या reject करना है, यानी जो भी चेंजेस इसमें की गई है उसमें से कुछ चीज़ों को मैं यहाँ पर accept करना चाहता हूँ और बाकी की चीज़ों को यहाँ पर मैं reject करना चाहता हूँ। सबसे पहले हमने जो भी यहाँ पर ट्रेसिंग लगाई है इसको हम यहाँ पर स्टॉप करेंगे। तो स्टॉप करने के लिए आपको यहाँ पर track change वाले ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा लॉक ट्रेसिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना वही पासवर्ड देना है जो पासवर्ड आपने यहाँ पर track change को लगाते समय डाला था। तो मान लीजिए हम यहाँ पर पासवर्ड ऐड कर लेते हैं और यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका track change हाईलाइट हो गया। आप अगर track change को टर्न ऑफ करना चाहते हैं तो इस पर जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका track change यहाँ पर टर्न ऑफ हो जाएगा। इसके बाद अब बात करते हैं हम लोग चेंजेस की, यानी accept एंड reject वाले ऑप्शन की। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा accept का और यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा accept and move to next का। अब मान लीजिए हम यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ से accept वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन हम सिलेक्ट करते हैं accept and move to next का। तो इसका बेनिफिट ये होगा कि जैसे हम इस वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो जो भी हमने यहाँ पर चेंजेस की थी वो यहाँ पर accept हो जाएगी और accept होने के बाद ये ऑटोमेटिकली हमारी नेक्स्ट चेंजेस पर जंप कर जाएगी। यानी यहाँ से ये चेंज हो गया और उसके बाद ये हमारे नेक्स्ट चेंजेस को रिप्रेजेंट करेगा कि आप इसे accept करना चाहते हैं या इसे reject करना चाहते हैं। इसी तरीके से यहाँ reject वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आप देखेंगे आपको वही सेम ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर मिलेगा आपको reject and move to next का, यानी इस वाले बटन पर अगर आप क्लिक करेंगे तो जो भी यहाँ पर कमेंट हमने ऐड किया है वो कमेंट यहाँ पर reject कर दिया जाएगा और ये मूव हो जाएगा नेक्स्ट ऑप्शन पर। तो इस पर हम एक बार आपको क्लिक करके दिखा देते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कमेंट्स को इसने यहाँ से reject कर दिया और ये मूव हो गया नेक्स्ट पर। इसके नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा accept दिस चेंज का, यानी इस वाले ऑप्शन पर जैसे अगर आप क्लिक करेंगे तो केवल ये इस चेंज को accept करेगा और ये नेक्स्ट वाली एडिटिंग पर मूव नहीं होगा। तो जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारी वो चेंजेस यहाँ पर accept हो गई है, बट ये मूव नहीं हुई है नेक्स्ट पर। इसके अलावा अगर आप नेक्स्ट वाले को reject करना चाहते हैं तो सेम उसी तरीके से अगर आप reject change पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं वो हमारी चेंजेस यहाँ से reject कर दी गई है, बट ये नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर मूव नहीं हुई है। तो इस तरीके से आप इन दोनों ऑप्शंस का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा accept ऑल चेंजेस का, यानी कि अगर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके document में जितनी भी चेंजेस की गई है वो सारी की सारी एक बार में यहाँ पर accept हो जाएगी। और इसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा accept all changes and stop tracking. तो यानी कि अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपकी जितनी भी यहाँ पर चेंजेस की गई है उन सभी को ये accept कर लेगा और आपकी जो भी tracking हो रही थी उसको यहाँ पर स्टॉप कर देगा।
इसी तरीके से अगर हम reject वाले ऑप्शन पर जाते हैं तो वहाँ पर भी आपको यही दोनों ऑप्शन दिखाई देते हैं। इन दोनों ऑप्शन का आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर प्रीवियस और नेक्स्ट का भी एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं अभी हमारा जो कर्सर है वो यहाँ पर ब्लिंक कर रहा है। जैसे हम यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक यहाँ पर नेक्स्ट पर जंप कर जाएगा, यानी नेक्स्ट एडिटिंग पर ही ऑटोमेटिक जंप कर जाएगा। अब आप इसे accept करना चाहते हैं या फिर आप इसे reject करना चाहते हैं, उसका चयन आप यहाँ से कर सकते हैं। मान लीजिए फिलहाल के लिए मैं इसको अभी यहाँ पर छोड़ रहा हूँ और मैं इसे नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट बटन पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो ये इसे छोड़ करके अगले वाली एडिटिंग पर यहाँ पर पहुँच जाएगा और आप इसे accept या reject करना चाहें तो यहाँ पर आसानी से इसे कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं पहले पिछले वाले को accept या reject करना चाहता हूँ तो यहाँ पर जैसे ही आप प्रीवियस वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो इसे होगा क्या, ये वापस से पीएचडी पर पहुँच जाएगा और उसके बाद आप इसे accept या reject कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर reject वाले ऑप्शन पर चले जाते हैं और यहाँ नीचे की तरफ हम इस वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, reject all changes and stop tracking का। इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी जो भी हमने एक्स्ट्रा एडिटिंग इसमें की थी अपनी फाइल के साथ, वो सारी की सारी एडिटिंग यहाँ से reject कर दी गई है। और हमारी फाइल में अगर हमने track change को यहाँ पर टर्न ऑफ नहीं किया होता तो ये ऑटोमेटिक उसको टर्न ऑफ भी कर देता। हमने अपने केस में यहाँ पर track change को पहले से ही टर्न ऑफ कर रखा था। तो दोस्तों इस तरीके से आप MS word के track change and changes block के ऑप्शन का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।